हेलो गाइस, हमारे चैनल पर नई है to subscribe and like comment share ज़रूर करें ताकि आगे की स्टोरी आप लोगों के बीच अपलोड कर सकूँ। रणविजय अपने कदम पाखी के रूम की तरफ़ बढ़ा देता है, जो कि अपने बेड पर बैठकर अपने टेडी बेयर को हक किए हुए थे और साथ ही साथ उसके कान में कुछ ना कुछ बोल रही थी। रणविजय धीरे कदमों से उसके पास जाता है और पीछे से उसको उठाकर अपनी गोद में बिठा लेता है। पाखी अपना मुँह फुला लेती है और उसकी गोद से उठने की कोशिश करती है तो एक बार फिर से रणविजय उसको सही से अपनी गोद में बिठा लेता है और उसकी कमर को अपने दोनों हाथों में थामते हुए। बेबी अपने इस टेडी से क्या बातें कर रही थी? पाखी मुँह बनाते हुए अंडरस्को, पाखी को ओल्ड मैन से बात नहीं करनी, ओल्ड मैन बहुत बुरा है। रणविजय उसके बालों को कान के पीछे लगाते हुए अंडरस्को अच्छा ऐसा क्या कर दिया ओल्ड मैंने जो क्यूट सी पाखी इतना गुस्सा हो गई। पाखी उसकी तरफ़ देखती है और उसकी माथे पर अपनी उंगली मारते हैं अंडरस्को, क्योंकि ओल्ड मैन का दिमाग काम नहीं करता। ओल्ड मैंने पाखी से कुछ प्रॉमिस किया था जो उसने पूरा नहीं किया। अब बेचारा रणविजय सोच रहा रहा था कि उसने ऐसा कौन सा प्रॉमिस किया था जो पूरा नहीं किया। उसको सोचता देखकर पाखी को और गुस्सा आ जाता है, वो अब उसके सीने पर अपने छोटे छोटे हाथों से मारने लग जाते हैं। हालाँकि उसकी यह मार किसी पंछी के पर के छूने के बराबर थी, क्योंकि रणविजय ने एकदम जिम में जाकर खुद को मसूला बना रखा था। उसके लिए तो ढाई किलो का हाथ कम था, यहाँ पर तो ढाई ग्राम का हाथ था। उसको हँसी आ जाती है पाखी की इन क्यूट हरकतों को देख कर कर। जब पाखी उसको हँसते हुए देखती है तो उसको और ज़्यादा गुस्सा हो जाती है। वह रणविजय के गाल पर एक ज़ोर से बाइट कर लेती है तो रणविजय उसको छोड़ देता है। पाखी वहाँ से उठ जाती है और रणविजय को घूर कर देखती है। रणविजय अपनी गाल को सहलाते हुए पाखी को देख रहा था, वो उसको घूरते हुए अंडरस्को, पाखी ये क्या हरकत हुई? आपने ओल्ड मैन की गाल पर इस तरह से क्यों काटा? आप बिल्ली हो क्या? पाखी उसकी तरफ़ शंका में देखते हुए अंडरस्को, बिलिया क्यूट प्यारी भोली और स्वीट होती है क्या? रणविजय पहले तो अपना चेहरा एक्सप्रेशनलेस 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 एकदम बना लेता है, लेकिन फिर कुछ सोचकर अपना सिर को हाँ में हिला देता है तो पाखी खुश होते हुए। ठीक है तो बाकी बिल्ली है वो भी क्यूट सी। हे भगवान, आपने इस चलते फिरते ह्यूमन बम को मेरी ज़िंदगी में भेजना था क्या? इसकी इतनी क्यूटनेस को देखकर मैं खुद को कैसे काबू करूँ, मुझे समझ नहीं आ रहा। पाखी की आवाज़ से रणविजय, जो कि इतनी देर से पाखी की क्यूट हरकतों को देखकर कहीं और पर ही गुम हो गया था, वह होश में आता है तो पाखी धन धन आते हुए अंडरस्को। ओल्ड मैन ने पाखी से प्रॉमिस किया था कि वह सोने से पहले पाखी को एक चॉकलेट देंगे, लेकिन ओल्ड मैन अपने वादे के पक्के नहीं है। कल रात पाखी ने ओल्ड मैन का वेट किया है, लेकिन ओल्ड नहीं आए और और उन्होंने प्रॉमिस किया था कि वह मुझे घर लेकर जाएँगे, लेकिन वह नहीं लेकर गए, इसीलिए मैं आज खुद ही आ गई हूँ। ओल्ड मैन से बात नहीं करनी और ना ही आपको अपने बेड पर जगह देनी है।
रणविजय उसको फिर से अपनी बाहों में खींचते हुए अंदस्को बेबी ओल्ड मैन को कोई ज़रूरी काम आ गया था, इसलिए वो नहीं आ पाए। आपको लगता है कि अगर आप कुछ बोलो और ओल्ड मैन वो ना करे। पाखी बच्चों के जैसे नामी सिर हिला आती है, जैसे वो कहना चाह रही हो कि वो उसे माफ़ नहीं करेगी, वो फिर से उसकी गोद से उठ जाती है और रणविजय को सोफे की तरफ़ इशारा करते हुए। ओल्ड मैन पाखी का दिल बहुत बहुत गुड है, इसीलिए पाखी आपको कमरे से नहीं निकालेगी। वो बस आपको अपने बेड पर जो जगह नहीं देगी, लेकिन आप चाहिए सोफे पर सो जाइए, क्योंकि पाखी को आपके साथ नहीं सोना और मुझे अभी नींद नहीं आ रही है। ये बोलकर वो बेड पर बिल्कुल किसी तितली के ककुन के जैसे लिपट कर सो जाते हैं। रणविजय कुछ देर तो पाखी को देखता है और फिर सोफे को ओर। हालाँकि सोफा कोई छोटा नहीं था, वो उसकी हाइट के अकॉर्डिंग ही था, जो सोफा कम बेड ज़्यादा था, क्योंकि हमारी पाखी को जहाँ कहीं भी नींद आ जाती थी वही सो जाती थी, इसीलिए उसके आराम की सारी चीज़ें उसकी सेफ्टी और आरामदायक के लिए बनाई गई थी। रणविजय को अभी सोफे पर लेटे एक घंटा ही हुआ था कि तभी उसे अपने ऊपर हल्का सा थार महसूस होता है। रणविजय के चेहरे पर स्माइल आ जाती है क्योंकि उसे पता था ये कोई और नहीं चाहती थी।
रणविजय उसके बालों में हाथ पैर आता है तो पाखी अपने चेहरा उठाकर उसकी आँखों में सीधा देखते हो अंडरस्को यह मत समझना कि पाखी ने ओल्ड मैन को माफ़ कर दिया। नहीं, पाखी ने ओल्ड मैन को माफ़ नहीं किया, ये सिर्फ़ इसलिए क्योंकि पाखी को अब ओल्ड मैन के ऊपर सोने की आदत हो गई है, इसीलिए पाखी ओल्ड मैन के पास आई है क्योंकि मैं अपनी ब्यूटी स्लिप को खराब नहीं करना चाहती।
रणविजय अच्छे बच्चे की तरह हाँ में सिर हिला देता है तो बाकी उसके सीने को थपथपाते हैं और उसके दिल पर ही अपने सिर रखकर सो जाती है। रणविजय भी जब तक पाखी की एक मानसा से नहीं सुन लेता तब तक वो उसकी शर्तों थपथपाते रहता है। अगली सुबह रानी के घर पर रानी और रौनक एक दूसरे से लिपटे हुए पड़े थे। उनके ऊपर सिर्फ़ एक चादर थी। रानी का सिर रौनक के कंधे पर था और उसका हाथ उसके पेट पर। वही रौनक ने तो पूरी तरह से रानी को जकड़ रखा था। रानी की आँख खुल जाती है, जैसे ही वो खुद पर किसी की पकड़ महसूस करती है तो वह उस और अपने चेहरा करती है, तुझे कोई और नहीं, उसका पति था जो कि आज उसको सुकून से बाहों में लिए सो रहा था।
कितनी अजीब थी ना उसकी ज़िंदगी, कहाँ पर तू वह पहले जब अपने पति की अटेंशन पाने के लिए तड़पती थी, उनके दो शब्दों के लिए करती थी, लेकिन उसे वह नहीं मिला। लेकिन जैसे ही वह उसका घर छोड़कर आ गई तो उसे अपने पति को पूरी तरह पा लिया, उसके पति ने उसको उस रिश्ते का पूरा हक दे दिया।
रानी उसके गाल को अपने अंगूठे से कहलाते हुए, हमें समझ नहीं आ रहा कि हम अपनी किस्मत पर रोए जा फिर आज की सुबह के लिए खुश हूँ। मानते हैं कि आपने हमें कभी प्यार नहीं किया, लेकिन जब से हम आपके साथ छोड़े जैसा भी आपने हमें रखा हमारे साथ भी है, क्या हम तो आपके प्यार में गिरते ही चले गए।
क्या इसमें हमारी गलती है? हमारी शादी ऐसे अचानक हुई, हम तो खुश थे ना अपने घर में अपने मम्मी पापा के पास, लेकिन भगवान जी ने हमसे उनको छीन लिया और आपको दिया। मुझे लगा था कि आपके आ जाने से मेरी ज़िंदगी में फिर से वही खुशियाँ आ जाएगी, लेकिन शायद भगवान ने इस रानी की किस्मत में नौकरानी जैसी खुशियाँ भी नहीं लिखी। ये बोलकर वह उसके माथे पर किस करती है और धीरे से उससे अलग होकर उठने की कोशिश करती है, लेकिन उसको अपनी निचले हिस्से में बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा था, साथ ही साथ उसकी कमर भी टूट रही थी। वो एक बार पीछे मुड़कर रौनक को देखते हुए, आप इतने भोले और सीधे ऊपर से लगते हो ना, नशे में अब उतने ही ज़्यादा बीस्ट बन जाते हो, मुझसे ठीक से खड़ा भी नहीं हुआ जा रहा। ये बोलकर वो वहाँ से जैसे तैसे खुद को लपेटकर बाथरूम में चली जाती है और खुद को गर्म पानी में जो करती है वही। रौनक तो बहुत पहले ही थक चुका था, उसने रानी की सारी बातें सुनी है जिससे उसे वह सादा गिल्टी फील हो रहा था। हाँ ये सच था, इस छोटी सी लड़की ने तो उसको हमेशा प्यार दिया, कभी उसके साथ दुर्व्यवहार नहीं किया, हमेशा उसकी खुशी का ध्यान रखा, लेकिन उसने क्या किया, उसने कभी भी इस लड़की के साथ अच्छे से पेश नहीं आया, वह हमेशा ऐसे दूर पाता था। उसका क्या कारण था? वो इस लड़की की मुस्कान को कैसे देखता था, वैसे अपना दिल हार जाता था और फिर वह जब जब उसकी आंखों में अपने लिए प्यार देखता था तो उसे उसके प्यार में डूबने का मन करता था। तो फिर क्या वजह थी जो वो उसकी अपना रहा था?
रौनक की आंखों में कुछ लम्हे आकर गुजर जाते हैं जिनसे रणविजय कसकर अपनी मुट्ठी बंद कर लेता है और उस लम्हों में आए एक चेहरे एक छोटी सी क्यूट सी बच्ची के चेहरे में खो जाता है।
रौनक जब फ्रेश होकर आता है तब तक रानी ने नाश्ता बना लिया था और साथ ही साथ वो एक टिफिन में आलू के पराठे भी रख रही थी। वरुण को पता था ये किसके लिए है। उसे उस दिन की याद आते ही मुट्ठी कस जाती है। वो घूरकर रानी को देखता है। रानी जब खुद पर किसी की नज़रों की तपस महसूस करती है तो वो उस ओर देखती है और रौनक की प्लेट भी लगा देती है। रौनक भी वहां पर आकर बैठ जाता है। दोनों उसी शांति में अपना नाश्ता करते हैं। नाश्ता करने के बाद रानी उसको देखते हुए, आपको बहुत तेज बुखार था, मैंने आपसे मेडिसिन साइड शॉप पर रखती है, जब आपको ठीक लगे आप वो मेडिसिन लेकर चले जाना, मुझे ज़रूरी असाइनमेंट है इसीलिए मैं अपने कॉलेज जा रही हूँ। ये सब बोलकर वो जाने वाली होती है कि रौनक उसका हाथ पकड़कर अंडरस्को, लेकिन कल रात को।
रानी उसको बीच में ही काटते हुए अंडरस्को, मुझे पता है आपको जाना होगा कि कल रात को क्या हुआ। रात को कुछ नहीं हुआ था, वह बस आप ज़्यादा बीमार थे इसलिए मैंने अपने कपड़ों को निकालकर आपको स्पंज बाथ दिया था, लेकिन मैं थकी हुई थी, खैर आपके कपड़े भी नहीं थे मेरे पास इसलिए।
ये से बोलकर वो फिर से वह से जाने वाली होती है कि रौनक फिर से उसका हाथ पकड़ लेता है तो उसकी आंखों में सीधा देखते हुए अंडरस्को, अंडस्को तो लंगड़ा कर क्यों चल रही है? रानी उसकी आंखों में देखते हैं अंडस्को, वो कुछ नहीं, मैं सुबह जब बाथरूम में फ्रेश हो रही तो फिसल कर गिर गई थी और मेरी बेक में लग गई, इसीलिए मैं थोड़ा सा लंगड़ा रही हूँ। रानी उससे अपना हाथ छोड़ जाती है, वहां से चली जाती है। रौनक का दिमाग ही नहीं कर रहा था, उसको बहुत गुस्सा आ रहा था। वह उचित गुस्से में अपने विला आ जाता है और अपने मेंशन में जाता है और वहां की सारी चीजें तोड़ने लग जाता है। तुम ऐसा बिहेव कैसे कर सकते हैं जैसे हमारे बीच कुछ नहीं हो? क्या वो लम्हे प्यार की बातें तुमने मुझसे तो सुबह वो सब बोला था, वो सब झूठ था? अगर झूठा तो वो सच क्यों लग रहा था कि तुम्हें पता ही नहीं था मैं जाग रहा हूँ? नहीं तुम्हें कहाँ से पता होगा, तुम तो खुद ही हुई थी और सुबह उठी, लेकिन तुमने कैसे करती है, कैसे कर सकती हो तुम ऐसा? क्यों नहीं माना तुमने रात को हम दोनों एक हुए हैं, आखिर क्यों? तुम तो हमेशा से मुझसे प्यार करती हो ना, तो फिर क्या हो गया, क्या बचा है कि तुमने ऐसा रिजेक्ट किया? रौनक इस बात से सच में बहुत ज़्यादा नाराज था। क्या हम कह सकते हैं कि वो उदास था कि रानी ने उसके साथ बिताई रात को एक्सेप्ट नहीं किया? उसको अपनी भावनाएं खुद ही समझ नहीं आ रही थी। वहीं दूसरी ओर राठौर मेंशन में पाखी अभी भी आराम से रणविजय के ऊपर सो रहे थे। रणविजय की आंख तुम कब की खुल गई थी। वह बस प्यार से उसके बालों को सहला रहा था। वो कभी उसके बालों पर किस करता तो कभी उसके माथे पर, कभी उसकी गाली तो कभी उसकी वो क्यूट थी नाक पर। पाखी सोते हुए सच में बहुत ज़्यादा प्यारी लग रही थी, इसीलिए रणविजय खुद को रोक ही नहीं पा रहा था। उसे छूने से उसके साथ यह छोटी छोटी शरारती करनी थी। पाखी नींद में ही इरिटेट हो रही थी। वो अपने चेहरे पर हाथ मारती है जैसे वो किसी मच्छर को भगा रही हो। ये देखकर उसको ऐसा किया जाती है, उसे देख उसके साथ वही सारी शरारतें शुरू कर देता है। थक कर जब पाखी अपनी आंखें खोलती है तो वह घय कर रणविजय को देखते हुए अंडस्को, अगर आप जाग रहे हैं तो क्या आप उस मच्छर को नहीं भगा सकते जो पाखी को खामखा परेशान कर रहा है? अगर पाखी के चेहरे पर कोई निशान रह गया तो फिर पसखी क्या करेगी? बेचारा रणविजय दो दो मिनट के लिए तो कुछ बोल ही नहीं पाया। उसकी बीवी ने उसको मच्छर जो बना दिया था, वह बस चुपचाप से उसको देख रहा था और अपना जवाब ना पाकर पाखी को फिर से गुस्सा आ जाता है। पाखी थोड़ा सा ऊपर उठकर उसके गाल पर किस बाइट कर लेती है, जिससे हो तो रात को बनाया हो निशान हल्का पड़ गया था, अब हो और बड़ा हो गया था। रणविजय बाइट करने से अपने ख्यालों से बाहर आता है और पाखी को घूर कर देखते हुए अंडस्को, ये क्या तुम बच्चों की तरह मुझे हर वक्त बाइट कर लेती हो? क्योंकि मैं बच्ची ही है ओल्ड में तुम हो इतने बड़े मुझसे। रणविजय गहरी सांस लेता है क्योंकि उसे पता था कि वो अपनी इस नादान पीलिया के सामने बिल्कुल नहीं जीत सकता, इसीलिए वही हार जाता है और उसको उठाते हुए, अच्छा ठीक है चलो, अब हमको तैयार होना है, सुबह हो गई है, नौ बजे बज चुके हैं।
पाखी रणविजय के सीने में अपनी नाक को रगड़ते हुए अंडरस्को, नहीं बल्कि को और सोना है, मुझे लो फील हो रहा है। रणविजय उसको अपनी गोद में लेकर खड़ा हो जाता है और बाथरूम में ले जाते हुए अंडरस्को, मुझे पता है तुम्हारे पीरियड खत्म हो जाए इसीलिए लो फील नहीं, मुझे इसे आलस बोलते हैं जो आप कर रही है, अब चलिए यहाँ से। ये बोलकर वो उसको ब्रश करवाता है और फिर बाथटन में बिठा देता है। हमेशा की तरह उसके लिए वो कपड़े रखकर ही नीचे आ जाता है। बाकी भी तैयार होकर नीचे आ जाती है। उसके चेहरे पर एक बहुत ही बड़ा और चुपचाप पाउट था। सूरज जी अपनी बेटी को ऐसे पाउच करते देखते हुए अंडरस्को, अरे मेरा बच्चा क्या हो गया हमारी पाखी को, सुबह सुबह इतनी क्यूट क्यों लग रही है? पाखी मासूम सा चेहरा बनाते हुए अंडरस्को, ओल्ड मैन में पाखी को बुली किया। रणविजय की तो आंखें बाहर आने को तैयार थी, वह भी अब क्या ही बोले जा कर सकता है। क्या यह उसके पास हक है? नहीं, बिल्कुल भी नहीं। अगर उसके पास ये हक होता ना तो वो उसे बहुत पहले ही बुली कर देता। सूरज को भी पता था कि हम किसी ने कुछ नहीं किया होगा कि जरूर उनकी बेटी की दिमाग की उपज की होगी, इसीलिए वो उसके सिर को कहलाते हुए अंडरस्को, अच्छा बेटा क्या किया तुम्हारे ओल्ड मैंने तुम्हारे साथ? ओल्ड मैन ने ना तो इन्होंने पाखी को मनाया और ना ही सोरी बोताल, और इन्होंने मुझे सुबह सुबह उठा भी दिया। ओल्ड मैन बहुत बुरे हैं। सरिता जी वहां आती है और घूर कर उसे देखते हुए अंडरस्को, अच्छा तो हमारी बेटी सुबह सुबह उठने को लेकर गुस्सा है। पाखी अपना सिर हाँ में हिला देती है। वह तो मुश्किल से ही उठती थी और आज तो हॉलिडे था, ऊपर से प्लेन भी चैनल को जल्दी उठा दिया तो उसका गुस्सा होना चाहिए इस है ना। बाकी सबको भी अच्छे से पता था, वो सभी अपना सिर हिला देते हैं। वही रणविजय की आंखें छोटी थी। कुछ देर बाद रणविजय पाखी को किसी बंदर के बच्चे के जैसे अपने सीने से चिपकाए हुए फिर रहा, क्योंकि पाखी ने अब नया शौक चढ़ा लिया था उसके गोद से ना उतरने का। पाखी कितना देर और इरादा है इस तरह मुझसे चिपकने का इरादा है, मुझे ऑफिस जाना है। पाखी उसकी गर्दन पर बाइट करते हुए अंडरस्को, आपने अभी तक पखी को मनाया नहीं है, पहले पाखी को मनाओ फिर मुझे घर जाना है, मुझे माँ की याद आ रही है। रणविजय की आंखें छोटी हो जाती है, वो पना सिर हिला देता है क्योंकि उसकी ये पत्नी कुछ अलग ही पिस थी। उसके दिमाग में कुछ आइडिया आता है, वो किसी को फोन करता है और पखी को लेकर चला जाता है। पाखी जैसे ही वहां पर पहुंचती है तो उसकी आंखें में खुशी की चमक आ जाती है। चैनल पर नए हैं तो subscribe and like comment share जरूर करें।